Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज रात की प्रार्थना में। और प्रार्थना में जाने से पहले हम परमेश्वर के वचन की ओर देखेंगे, फिर हम आपके लिए, आपके परिवार के लिए, बीमारों के लिए प्रार्थना करेंगे। यदि आपका कोई भी प्रार्थना निवेदन है तो आप हमें इस वीडियो में कमेंट्स कर सकते हैं, हमारी टीम आपके लिए प्रार्थना करेगी।
Yes.
आइए हम परमेश्वर के वचन की ओर देखते हैं। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि हमारा प्रभु यीशु मसीह परमेश्वर क्षमा करने वाला परमेश्वर है और परमेश्वर न्याय करने वाला परमेश्वर है।
Yes.
दोस्तों, हम लोग देखते हैं पहला राजा उसके 21 अध्याय में अहाब राजा इजरायली नाबोत के पास गया और उससे कहा, तू अपनी दाख की बारी को मुझे दे दे जो मेरे घर के पास में है। उस दाख की बारी को तू मुझे दे दे और उसके बदले मैं तुझे एक वाटिका दूंगा, या फिर तू उसके बदले जो रुपए बनते हैं वो तू ले लेना।
Yes.
परंतु उस नाबोत ने मना कर दिया। उसने कहा, मैं अपने पितरों की भूमि तुझे नहीं दूंगा।
Yes.
इस बात से अहाब राजा नाराज हो गया, दुखी हो गया, निराश हो गया और अपने घर चले गया।
Yes.
जब उसकी पत्नी इजेबेल ने यह देखा कि ये निराश हो रखा है, उदास हो रखा है, तो उसने उससे वो कारण पूछा। तो उसने बता दिया कि मैं इजरायली नाबोत के पास गया था उससे दाख की बारी को लेने के लिए, परंतु उसने मना कर दिया। तब इजेबेल ने नाबोत को मारने का प्लान किया, उसको मारने का, उसकी हानि का विचार किया और उसने जो उस पर झूठे आरोप लगाकर उसे मरवा दिया।
Yes.
जब वो मर गया तो उन्होंने उसकी दाख की बारी पर कब्जा कर लिया, अपना अधिकार कर लिया।
Yes.
दोस्तों, यहां पर हम देखते हैं, यहां पर एक परिवार के साथ में अन्याय हुआ और उसके साथ में कोई भी खड़ा नहीं है, कोई भी उसका सहायक नहीं है, क्योंकि कौन राजा के विरोध में कौन आवाज उठाएगा, कोई भी नहीं।
Yes.
और इस इजरायली नाबोत के साथ में अन्याय हुआ, परंतु आप जानते हैं हमारा परमेश्वर न्यायी परमेश्वर है।
Yes. Hallelujah.
जो कोई उस पर भरोसा रखता है परमेश्वर उसके लिए न्याय को करता है। परमेश्वर का वचन एलिय्याह के पास पहुंचा कि तू उसके पास जा और उससे क्या है कि जो कुछ तूने नाबोत के साथ में किया है उससे कई ज्यादा बुरा तेरे और तेरे घराने के साथ में होगा। इस बात को सुनकर अहाब डर गया, घबरा गया और उसने अपने वस्त्रों को फाड़ा, टाट ओढ़ा और उपवास करने लगा।
Yes.
परमेश्वर के सामने दीन हुआ, उसने अपने गुनाहों की माफी मांगी। तब परमेश्वर का वचन एलिय्याह के पास फिर से पहुंचा। पहला राजा उसका 21 अध्याय और 28 पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
तब यहोवा का वचन तिस्बी एलिय्याह के पास पहुंचा, क्या तूने देखा कि अहाब मेरे सामने नम्र बन गया है? इस कारण कि वह मेरे सामने नम्र बन गया है, मैं वह विपत्ति उसके जीते जी उस पर ना डालूंगा, परंतु उसके पुत्र के दिनों में मैं उसके घराने पर विपत्ति भेजूंगा।
दोस्तों, यहाँ पर परमेश्वर का वचन एलिय्याह के पास पहुंचा कि क्या तूने देखा है कि अहाब राजा मेरे सामने दीन हो गया है, वो नम्र हो गया है, उसने अपने गुनाहों की माफी मांग ली है।
Yes.
और यहाँ पर हम देखते हैं परमेश्वर क्षमा करने वाला परमेश्वर है, परमेश्वर न्याय करने वाला है और उसने न्याय के लिए एलिय्याह को भेजा और वहां पर न्याय किया।
Amen.
परंतु परमेश्वर दयालु भी है, क्षमा करने वाला परमेश्वर भी है।
Yes.
और यहाँ पर हम देखते हैं अहाब ने जब परमेश्वर के सामने अपने आप को दीन किया, उपवास किया, नम्र हो गया, दूसरे शब्दों में जब उसने अपने गुनाहों को मान लिया, क्षमा मांगी, तो परमेश्वर ने उसे क्षमा भी कर दिया। परमेश्वर ने कहा कि अब ये विपत्ति मैं उस पर नहीं डालूंगा, परंतु उसके पुत्र के समय में मैं वो विपत्ति को उस पर डालूंगा।
Hallelujah.
दोस्तों, आज मैं आपसे कहना चाहूंगा कि आपका परमेश्वर जिस पर आप भरोसा करते हैं वो न्यायी परमेश्वर है। वो आपके साथ में अन्याय को नहीं होने देगा।
Hallelujah.
चाहे आपको लगता हो कि आपके साथ में कोई भी खड़ा नहीं है, आपकी ओर से लड़ने वाला कोई भी नहीं है, परंतु परमेश्वर है जो आपकी ओर से लड़ता है।
Hallelujah.
परमेश्वर है जो आपका न्याय करने वाला परमेश्वर है और परमेश्वर ही है जो क्षमा करने वाला परमेश्वर है। हो सकता है आपने गलतियां कर दी हो, परंतु यदि आप अहाब राजा की तरह अपने आप को दीन और नम्र करें परमेश्वर के सामने, और यदि आप अपने गुनाहों को मान लें, तो आपका परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह आपके गुनाहों को क्षमा करने में विश्वास योग्य और धर्मी है।
Hallelujah. Hallelujah.
इसीलिए तो बाइबल कहती है कि जो कोई अपने अपराधों को मान लेता है, प्रभु उसके अपराधों को क्षमा कर लेता है।
Yes.
उसके अपराधों को क्षमा करने में हमारा प्रभु यीशु मसीह विश्वास योग्य और धर्मी है। इसलिए दोस्तों, मैं आपसे कहूंगा, जाने अनजाने में यदि आपसे गुनाह हो जाए, प्रभु के सामने अपने आप को दीन करें, नम्र करें, उससे अपने गुनाहों की माफी मांगे, वो आपको क्षमा करेंगे।
Hallelujah. Yes.
सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे।
Yes.
आमीन।
Amen.
दोस्तों, इस समय होगा जब हम एक गवाही को सुनेंगे किस प्रकार से प्रभु यीशु मसीह अपने लोगों के जीवन में कार्य कर रहा है, उन लोगों के जीवन में जो रोज सुबह शाम को प्रार्थना कर रहे हैं, जो उसकी संगति में बने हुए हैं।
Hallelujah.
उसके बाद हम प्रार्थना में जाएंगे। आप हमारे साथ में इस प्रार्थना में बने रहें।
आप सबको जय मसीह की। मैं प्रभु का धन्यवाद करता हूँ इस सुंदर समय के लिए। ब्रदर एंड सिस्टर का धन्यवाद करता हूँ, उनकी टीम का भी धन्यवाद करता हूँ। और मेरी प्रेयर थी एक, मैंने भेजी थी WhatsApp पे मेरे बेटा सचिन के लिए। ना ही वो मेरे से बात करता था, ना ही वो मेरी फ़ोन उठाता था। जब से प्रेयर हुई है तब मेरा बेटा चंगा हो गया है, मेरे से बात करता है, मेरी फ़ोन उठाता है और मैं बहुत ही खुश हूँ। मैं आपका, आपके पूरे टीम का खुले दिल से धन्यवाद करता हूँ। प्रभु आप सबको आशीष दे, आप सबका संकट, कष्ट, दुख दूर हो जाए।
सबको जय मसीह।
सो हम परमेश्वर पिता का धन्यवाद करते हैं सुंदर सी गवाही के लिए, जिसे सुनकर हम सब आज की शाम में उत्साहित हुए हैं। जैसे प्रभु ने इनके प्रार्थना का उत्तर दिया, इनके जीवन में कार्य किया, ऐसे ही प्रभु आप सबकी प्रार्थना का उत्तर देंगे, आपके जीवन में कार्य करेंगे। सो प्रभु आपको इस गवाही के द्वारा आशीष दे। आइए हम सब मिलकर आज की सुंदर शाम में अपने प्यारे प्रभु यीशु मसीह से प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं हमारे पवित्र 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 परमेश्वर, हमारे अल्फ और ओमेगा, आदि और अंत परमेश्वर पिता और सनातन की चट्टान प्रभु यीशु मसीह, हम आपका धन्यवाद करते हैं। धन्यवाद करते परमेश्वर की सच में मेरे प्रभु तू दयालु परमेश्वर है प्रभु, तू न्यायी परमेश्वर है मेरे खुदा, और तू प्रभु यीशु मसीह प्रभु अपने लोगों की सहायता मदद करने वाला, उन पर दया करुणा करने वाला परमेश्वर है प्रभु। इसलिए प्रभु तेरे पवित्र और मीठे नाम की हम तारीफ करते प्रभु, तेरे ऊंचे उस नाम की हम तारीफ करते प्रभु, क्योंकि प्रभु तू ऐश्वर्य और वैभव के वस्त्र को पहने हुए है पिता। और प्रभु यीशु मसीह सच में मेरे प्रभु तू धन्य है परमेश्वर, तू परम धन्य परमेश्वर है पिता। इसलिए प्रभु हम सब मिलकर प्रभु तेरा धन्यवाद करते हैं, हम सब मिलकर तेरी स्तुति करते हैं परमेश्वर पिता। हम घटे मेरे प्रभु, हम घटे मेरे परमेश्वर प्रभु, तू बढ़े प्रभु, तू बढ़ता चला जा, तू हम में बढ़ता चला जा प्रभु, तू महिमा लेता चला जा प्रभु जी। धन्यवाद करते प्रभु आज जितने भाई बहन बच्चे नौजवान बुजुर्ग प्रभु आज की शाम में प्रभु इस प्रार्थना में शामिल है प्रभु, हर एक जन को आप आशीष दीजिए प्रभु, हर एक जन के संग में प्रभु तेरी उपस्थिति बनी रहे, वो महसूस करे कि प्यारे अब्बा आप उनके साथ में हैं, पवित्र आत्मा जी आप उनकी सहायता करें। हर एक डिस्टर्बेंस को, हर एक डाइवर्ट करने वाली बातों को यीशु मसीह के नाम से कैंसिल आउट करते प्रभु, आपके लोगों के ऊपर आपके कंट्रोल को रखते परमेश्वर पिता, और कहते प्रभु हर एक का मन परमेश्वर तेरी ओर लगा रहे प्रभु, तुझसे प्रार्थना करे प्रभु यीशु मसीह। धन्यवाद करते प्रभु, यदि आज दिन भर में पिता जाने अनजाने में पिता कोई भी गुनाह, कोई भी गलती, कोई भी ऐसा काम जो तेरी दृष्टि में गलत है प्रभु हमसे हुआ है, आपके बेटे बेटियों से हुआ है, तो प्रभु हमें क्षमा करे प्रभु। और प्रभु यीशु मसीह हम उन, हमें उन सारी बातों से उभारे प्रभु जी, और नए रास्ते पर लेकर चले परमेश्वर पिता, क्षमा करे। धन्यवाद पिता, आपने हमें क्षमा किया प्रभु जी, अपने बेटे बेटियों को, अपनी पवित्र प्रजा को आपने क्षमा किया परमेश्वर पिता। धन्यवाद करते प्रभु। विशेषकर मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु जी, जो वचन आज के प्रभु शाम में प्रभु हमने सुना परमेश्वर प्रभु, सच में मेरे खुदावंद प्रभु जिस प्रकार प्रभु अहाब राजा परमेश्वर प्रभु जी, प्रभु जी जिसने अपने जीवन में गलत किया परमेश्वर प्रभु, अन्याय किया प्रभु यीशु मसीह, और प्रभु जी आप जब वो आपके सम्मुख प्रभु जी नम्र हुआ, अपने पापों का पश्चाताप किया प्रभु, अपने गुनाहों से फिरा प्रभु, तूने उस पर दया की प्रभु, तूने उसे क्षमा किया। यदि आज प्रभु तेरे लोगों के जीवन में भी पाप है परमेश्वर पिता, प्रभु तेरे लोगों के जीवन में भी कोई गलत बातें हो गई हैं परमेश्वर, यदि उनसे कोई भी अपराध हो गया प्रभु, वो आपके सामने दीन और नम्र हुए हैं प्रभु, आप उन्हें क्षमा करें प्रभु।
हाँ yes.
चाहे कैसे भी प्रभु अपराध उनके द्वारा हुए हैं, परंतु पिता हर एक जन प्रभु तेरे सम्मुख दीन और नम्र हुआ है, अपने पापों से प्रभु पश्चाताप हर एक जन कर रहा है पिता, आप उन्हें क्षमा करें प्रभु जी।
Yes. Yes.
प्रभु यदि इनके साथ में प्रभु अन्याय हुआ है प्रभु, लोगों ने इनके साथ फ्रॉड किया है परमेश्वर, इनके साथ में प्रभु जी अन्याय हुआ है प्रभु, तो आपसे प्रार्थना करते हैं प्रभु कि आप इन्हें न्याय दिलाए परमेश्वर पिता, क्योंकि आप न्यायी परमेश्वर है मेरे खुदावंद।
Yes. Amen. Yes, Jesus. Thank you, Jesus.
धन्यवाद करते प्रभु जी, हम प्रार्थना करते हैं प्रभु यीशु मसीह, जब इनके परिस्थितियां बहुत ज़्यादा परमेश्वर प्रभु विपरीत है परमेश्वर, हालात बिगड़े हुए हैं परमेश्वर प्रभु, कुछ भी इन्हें समझ नहीं आ रहा, ऐसे में प्रभु आप इनकी सहायता करें, इन पर दया करें परमेश्वर।
Yes. हाँ प्रभु.
जब आपके लोग दुख में है, निराशा में है, संकट में है, परेशानी में है, विपत्ति में है, बहुत सारे चैलेंजेस, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स प्रभु वो अपने जीवन में सफ़र कर रहे हैं प्रभु जी, आप उनके जीवन में आप दया करें प्रभु, आप उनकी सहायता करें परमेश्वर।
Yes. हाँ Yes.
धन्यवाद खुदा कि आपने अपने वचन के अनुसार आप अपने लोगों के लिए दयालु हैं, न्यायी हैं और प्रभु उनके लिए सहायता और मदद करने के लिए तैयार हैं प्रभु, हम धन्यवाद देते हैं।
Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hmm. Yes. Thank you, Jesus.
इस समय जितने लोग अपने प्रार्थना निवेदन को लेकर आज की शाम में आए हैं प्रभु, जब वो दिन भर चिंताओं में रहे, जब वो दिन भर समस्याओं में रहे प्रभु, दिन भर प्रभु नाना प्रकार की बातें उनके जीवन में आई प्रभु, आपसे प्रार्थना है कि आप हर एक की चिंता को अपने ऊपर ले लें और आप उन्हें शांति दे प्रभु, आप उनकी चिंताओं को दूर करें प्रभु जी और उन्हें समाधान दे परमेश्वर पिता।
Hmm. Yes. Yes.
प्रभु जी बहुत से प्रभु जी नौजवान है प्रभु जो इस समय डिप्रेशन में है प्रभु जी, हम दुआ करते हैं उन्हें आप डिप्रेशन से बाहर निकालें प्रभु।
हाँ Yes.
किसी भी कारणवश प्रभु जब उन्होंने धोखा खाया प्रभु, उनके साथ गलत हुआ है प्रभु जी, आप उन्हें न्याय दिलाए परमेश्वर पिता।
Yes, Lord.
धन्यवाद करते प्रभु, मैं विनती करती हूँ प्रभु, यदि प्रभु इन पर गलत आरोप लगाए गए हैं प्रभु जी, इनके साथ में प्रभु कुछ गलत हुआ है प्रभु, तो आप ऐसे समय में प्रभु उनका न्याय करें परमेश्वर पिता।
हाँ प्रभु. Yes. Amen. Yes, Lord.
धन्यवाद करते प्यारे खुदावंद, आपसे दुआ है कि अपने लोगों पर जो इस समय दुख में है, बीमारियों में है प्रभु, नाना प्रकार की परिस्थितियों में है प्रभु जी, प्रभु आप उन्हें पिता छुटकारा दें और आप उन पर दया की दृष्टि करें और उन सारी बातों से उन्हें बाहर निकालें प्रभु जी।
Yes. Yes.
जब इनके परिवार समस्या में है, इनके बच्चे समस्या में है प्रभु, ये खुद भी समस्या में है प्रभु, तो उस समस्या से इन्हें बाहर निकालें प्रभु।
Hmm. Yes.
धन्यवाद करते हैं। विशेषकर आज की शाम में प्रभु जी हम दुआ करते हैं कि आप अपने लोगों की विनती प्रार्थना का उत्तर दीजिए। जो कुछ भी आज वो प्रार्थना कर रहे हैं पिता, हम नहीं जानते, परंतु आपके लोग इस समय बयां कर रहे हैं, आपके सामने उन बातों को रख रहे हैं पिता, आप उनकी सुधि लें, आप उनकी सुने, आप उनके जीवन में कार्य करें।
Yes. Hmm.
हाँ मेरे परमेश्वर, आप दया करने वाले, दया के धनी है परमेश्वर।
Yes. हाँ Thank you.
धन्यवाद करते परमेश्वर। आज रात में अपने लोगों को मीठी सुकून भरी नींद दे प्रभु, निश्चिंत होकर वो अपने बिछौने में सोएं। हर एक डर, हर एक खौफ उनके जीवन से चला जाए, हर एक नेगेटिविटी उनके जीवन से चली जाए प्रभु।
Yes. Yes.
यदि किसी को भी प्रभु सुसाइड अटेम्प्ट करने का विचार आता है प्रभु जी, अपने जीवन को घात करने का विचार आता है प्रभु यीशु के नाम से हम उसे नष्ट करते हैं। प्रभु आप उन्हें जीवन देने वाले परमेश्वर, आप उनके जीवन में कार्य करें।
Yes.
जितने लोग आज दुष्ट आत्मा से ग्रसित है यीशु के नाम से वो छुटकारा पाए प्रभु।
Amen.
इसी समय उनका घर घराना और वो खुद प्रभु इस दुष्ट की हर एक बातों से छुटकारा पाए।
Yes.
इस समय जितने लोग बीमार हैं पिता, अस्वस्थ हैं प्रभु जी, मेरे खुदावंद हॉस्पिटल में एडमिट है, छोटे बच्चे, नौजवान, बुजुर्ग प्रभु बीमार है खुदावंद, हम उन्हें आपकी उपस्थिति में रखते हैं पिता।
Yes. Yes.
प्रभु जिस भी दर्द में इस समय है प्रभु, जिस भी पीड़ा में है परमेश्वर प्रभु जी, आपसे दुआ है प्रभु, अपने वचन में कहा है कि मैं तुम्हारी सुधि लेता हूँ, मैं तुम्हारे साथ में हूँ, मैं तुम्हारे घाव पर मरहम पट्टी करता हूँ और मैं तुम्हें चंगा करता हूँ।
Yes. Yes.
हाँ मेरे परमेश्वर, तेरे वचनों के अनुसार परमेश्वर अपने लोगों को चंगा करें, उनके घावों को आप भरे, उनकी पीड़ा को दूर करें परमेश्वर, सर से लेकर पैरों तक आप उन्हें चंगा करें, अंदरूनी बाहरी अंग को चंगा करें, इनकी हड्डियों को चंगा करें, इनकी मांसपेशियों को चंगा करें, इनके मसल्स को आप हील करें परमेश्वर पिता।
Yes. हाँ. Yes, Lord.
धन्यवाद करते प्रभु जितने लोग इस समय परमेश्वर पिता एक्सीडेंट के द्वारा प्रभु उनके प्रभु बहुत ज़्यादा इंजरी हुई है प्रभु, बहुत ज़्यादा चोटें आई हैं प्रभु, उनके घावों को, उनकी चोटों को प्रभु जल्द से जल्द भरने में सहायता मदद करे परमेश्वर पिता।
Mm. Yes.
हम प्रार्थना करते हैं जिनके स्पाइनल कॉर्ड में प्रॉब्लम है, यीशु के नाम से स्पाइनल कॉर्ड के प्रॉब्लम को दूर करे परमेश्वर पिता।
Yes. Thank
धन्यवाद करते हैं जिनके घुटनों में प्रॉब्लम है, यीशु के नाम से दूर हो जाए मेरे प्रभु।
Amen.
जिन्हें माइग्रेन की प्रॉब्लम है, यीशु के नाम से दूर हो जाए। जिन्हें शुगर, बीपी, थायराइड की बीमारी यीशु के नाम से दूर हो जाए प्रभु।
Yes. Yes.
सब कुछ नॉर्मल होने में, इन्हें भला चंगा स्वस्थ होने में सहायता करें।
Amen.
धन्यवाद। आज शाम में प्रभु जी आप इनकी सहायता करें, मदद करें। हम नहीं जानते इस समय क्या दुख इनके जीवन में, क्या निराशा इनके जीवन में प्रभु, आज इनकी दुख, इनकी निराशा को आप दूर करें। धन्यवाद पिता, आपने हर एक की सुधि ली, हर एक की चिंता आप करते प्रभु, और विशेषकर प्रभु जी आपने अपने लोगों की प्रार्थना को सुना है, उसका उत्तर हाँ आमीन में दिया है। धन्यवाद के साथ प्रार्थना यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।
Amen.